स्ट्रेच मार्क्स है लाल दिखते हैं, धीरे धीरे वो फेड होकर व्हाइट हो जाए। Acne ऑलरेडी है, जब एक्टिव Acne है उस पर आपने रेजर करा, कंघी करते हुए नहाते हुए पिल्लो पे दो बाल देख ली, लोगों का रिएक्शन होता है, आपको टेंशन नहीं लेना। रोलर लगा रहे हैं, पैसा वेस्ट कर रहे हैं, वो कैप्सूल हाइट के लिए ले रहे हैं, वो आपके निपल्स एंड आपके टेस्टिकल्स, वहां पे आप small. Hi guys, welcome back to my channel. This is Karan S Dhingra, your own The Formal Edit. आज हम बात करने जा रहे हैं from a journey of a boy to a man. जब puberty हिट करती है तो बॉडी में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, हार्मोनल चेंजेस, वॉइस चेंज, आपका बॉडी हेयर आती है, फेशियल हेयर आते हैं, एंड साथ साथ इस प्रोसेस के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी आती है। बहुत पर्सनल प्रॉब्लम्स हो गई, आपके Mood Swings हो गए, Acne हो गए, स्ट्रेच मार्क्स हो गए और बहुत सारी चीज़ें। तो इस प्रोसेस को स्मूथली कैसे निकाले और वो प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व कैसे करे, आइए बात करते हैं। दो चीजों को कॉम्बिनेशन इस एज में आपकी स्किन को खराब करता है। नई नई दाढ़ी आती है आपकी तो आपने ट्रिमर या रेजर सीखा होता है, ऊपर से एक्टिव Acne ऑलरेडी है, जब एक्टिव Acne है उस पर आपने रेजर करा या जीरो ट्रिम करा, फेशियल या स्क्रब कुछ भी कराया, जोर पड़ता है, उसका एज खुल जाता है। बेसिकली किस चीज का, Acne का टिप खुल गई या कट पड़ गया Acne पे तो उससे स्पॉट्स पड़ जाते हैं। तो Acne को हील होने दे तब ये चीजें कराए। अगर आपको इमरजेंसी में करना ही है तो ट्रिमर विद एडजस्टमेंट यूज करें, या अगर आपको सेट करना होता है रेजर से नेक पे अगर आपके दाने आते हैं तो क्या फेस वॉश करें, मॉइस्चराइज करें, क्रीम लगाएं एंड सिंगल स्ट्रोक में उसको हटाएं। सबसे ज्यादा mass growth and bone growth इस एज के अंदर होता है। आप जिम जाओ या ना जाओ, स्ट्रेच मार्क्स की प्रॉब्लम सबको होती है, बहुत एम्बैरेसिंग लगती है। बेसिकली स्किन के अंदर तीन लेयर होती है, ये जब इसके अंदर एक कनेक्टिंग टिश्यू होता है तो तीनों लेयर को पकड़ के रखता है। तो होता क्या है, जब भी आपकी बॉडी झटके से बढ़े या कम हो, बेसिकली उसमें क्या होगा, ये कनेक्टिंग टिश्यू फट जाता है। तो डर्मिस और उसके ऊपर की लेयर जब फट जाएगी, नीचे की लेयर दिखती है। इनिशियली आपके जो स्ट्रेच मार्क्स है लाल दिखते हैं, धीरे धीरे वो फेड होकर व्हाइट हो जाते हैं। स्ट्रेच मार्क्स अवॉइड करने के लिए एक्सट्रीम गेनिंग डाइट और लूजिंग डाइट नहीं करनी, एकदम से स्टेप बाय स्टेप चलना है आराम से। और क्या ध्यान रखना है आपको, इलास्टिसिटी जो स्किन की बढ़ाती है वो डाइट डालनी है जिसमें कोलाजन है, जैसे कि क्या नट्स हो गए आपके, जिसमें अखरोट हो गया, आपका एग वाइट्स हो गए, ये पूरी की पूरी लिस्ट। विटामिन डी ज्यादा लेना है, मॉइस्चराइज करना है स्किन को, जैसे आपको लगता है जैसे कि आपके शोल्डर हो गए, बैक हो गए, हिप्स हो गए, लगता है हल्का से स्ट्रेच मार्क्स के चांसेस ज्यादा है जहां पे। एंड क्या अगर आ चुके हैं हल्की सी रेड है आपकी स्किन स्ट्रेच मार्क्स से, तो उस पर आप कोकोनट ऑयल लगा सकते हैं डेली। अगर आपके पास टाइम है तो coconut oil plus two egg whites का पैक लगाइए हफ्ते में बीस से पच्चीस मिनट। अगर एग नहीं लगाते तो एलोवेरा। कंघी करते हुए नहाते हुए पिल्लो पे दो बाल देख ली, लोगों का रिएक्शन होता है, आपको टेंशन नहीं लेना क्योंकि आपके सिर पे एक लाख हेयर फॉलिकल है, पचास से सौ का हेयर फॉल नॉर्मल रहता है, गुच्छे में नहीं, लेकिन आपको पता भी नहीं लगेगा जब निकल जाते हैं। तो आपको क्या ध्यान रखना होता है, जेनेटिक्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर फादर गंजे हैं तो भी स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं, फादर मदर दोनों की साइड देखी जाती है। अगर दोनों वीक है तो किस चीज पे ध्यान रखें, तब भी इसको डिले करा जा सकता है गंजेपन को। कैसे, आपको अपना अच्छा हेयर केयर रूटीन रखना है, प्रोटीन एंड बायोटिन में रिच डाइट रखनी है, लंबे वाले हेयर स्टाइल ये रखने हैं, और क्या देखना है, ड्रायर, वैक्स और ऐसी कोई भी चीज जैसे कि हेयर कलर आपको बिल्कुल अवॉइड करना है। और एक डेली मल्टीविटामिन आप ऐड कर ले विद गुड वर्कआउट डेली, तो सोने पे सुहागा। आपके फेस पे, बॉडी पे बाल आते हैं, आपके हार्मोन्स डिफरेंट तरीके से रिएक्ट करते हैं हर बॉडी पार्ट के हिसाब से। सेंसिटिव बॉडी पार्ट जैसे कि आपके प्यूब्स हो गए, अंडर आर्म्स हो गए, वो सेंसिटिव होते हैं तो ज्यादा रिएक्ट करते हैं, वहां पे ज्यादा बाल आते हैं। तो हटाएं या ना हटाएं, बिल्कुल हटाएं। कब हटाने चाहिए, जब क्या आपके थिक आ जाए, हर सबकी हेयर ग्रोथ अलग होती है, जब थिक आ जाए, आपका स्वेट ट्रैप होने लगे, तब जंगल को हटाएं। एंड क्यों हटाया जाए, क्योंकि जब स्वेट ट्रैप होगा एलर्जी हो सकती है, स्मेल ज्यादा प्रोड्यूस होगी और क्या किस तरीके से हटाए, ट्रिमर से हटाए इज द बेस्ट. और बहुत सेंसिटिव एरियाज होते हैं जैसे कि आपके निपल्स एंड आपके टेस्टिकल्स, वहां पे आप स्मॉल सीजर्स यूज कर सकते हैं। एंड ऑल्सो ट्रिमर यूज करें in the opposite direction for the cleaner look. अगर आपकी स्किन लाल या सेंसिटिव जल्दी हो जाती है तो same direction of the hair growth हटाए। इस एज में इतने पिंपल्स होते क्यों हैं? इसके दो मेजर फैक्टर है। आपको जब puberty हिट करती है हार्मोनल चेंजेस होंगे, ऑयल प्रोडक्शन बढ़ता है, जब नेचुरली पोर्स में ऑयल होगा ऊपर डर्ट बैक्टीरिया बैठेगा तो ब्लॉक होगा, is equal to more acne. And क्या puberty से पहले जब आप बच्चे होते हैं तो घर वालों के हाथ में आपकी डाइट होती है, बेटा लॉलीपॉप खा ले, ये खा ले, आप खा लेते हैं। लेकिन जब आप puberty हिट करती है आपके एपेटाइट मेटाबॉलिज्म बढ़ जाता है, मार्केट से जाके कुछ भी कचरा लाके खाते रहते हैं तो डाइट भी नेगेटिव चलेगी, इज टू मोर Acne. जब pimple हो जाता है फेस पे तो लोगों से दिखाई नहीं जाता, लोग उसको फोड़ देते हैं। उसके तीन चीजें हो सकती हैं उसके बाद। पहला क्या है, जब आप फोड़ेंगे उसके अंदर एक्टिव बैक्टीरिया होता है, वो साथ में ओपन पोर में जाएगा तो और Acne क्रिएट कर सकता है। दूसरा क्या, अगर आपने ज्यादा जोर लगाया तो मेलेनिन ज्यादा प्रोड्यूस होगा, उसका काम होता है कलर देना, कलर ज्यादा होगा तो वो डार्क स्पॉट बन जाएगा। ज्यादा देर रप्चर करा, ज्यादा देर पंक्चर कर दिया उसको तो नीचे वो गड्ढा बन जाएगा, विच इज Acne स्कार। अगर Acne हो गया, उसको फोड़े भी नहीं, कहीं जाना है तो क्या करे उसका, जो मैं पर्सनली करता हूँ बहुत इफेक्टिव है। क्या है, मैं लंबी चौड़ी लिस्ट नहीं दूंगा, बेसिक चीजें मैं कट डाउन कर देता हूँ डाइट से, जिससे Acne ज्यादा एग्रीवेट होता है। सबसे पहला क्या, मीठा, मैदा और फ्राइड, ये तीन चीजें हटा देता हूँ। मीठा नेचुरल मीठा खा सकते हैं, जैसे कि आपके फ्रूट्स हो गए, गुड़ हो गए, पानी थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ और साथ में एक प्लेट सैलेड दिन में। ये डाइट में मेरा चेंज आ जाता है, इससे बहुत इफेक्ट आता है। साथ में लगाने में क्या होता है, उसको जल्दी ड्राई आउट कर दे और बिना फोड़े। उसके लिए क्या होता है, सैलिसिलिक एसिड एक चीज होती है, वो करती क्या है, आपके जो ब्लॉक्ड पोर्स है उसको खोल देती है। तो मैं यूज करता हूँ two percent salicylic acid spot treatment gel by Derma Co, वो उस पर लगाया अच्छे से। वो लगाने के बाद उसके अंदर थ्री परसेंट सल्फर भी है जो उसको ड्राई आउट कर देगा, पस भी निकल जाएगी, Acne खत्म, and the best part is spot नहीं रह जाएगा। मम्मी इसकी दाढ़ी आ गई, मेरी दाढ़ी नहीं आई, ये तो बहुत हैवी हो गया, मैं तो बहुत स्किनी रह गया, वॉइस का फर्क आ गया। क्यों? क्योंकि ग्रोथ डेवलपमेंट में कहीं में लेट होती है। आपका शायद फैमिली चार्ट हो ऐसा ही हो, जेनेटिक वैसे ही हो सकता है, आपके हार्मोन सीक्रेट ना हुए हो, तो Stress लेना बंद करो सबसे पहले। और दूसरा क्या, आर्टिफिशियल चीजों में जल्दीबाजी में, क्योंकि आसपास ट्रेंड है बियर्ड का तो डर्मा रोलर लगा रहे हैं, पैसा वेस्ट कर रहे हैं, वो कैप्सूल हाइट के लिए ले रहे हैं, वो दाढ़ी के लिए ले रहे हैं, वो सब नहीं करना। जो नेचुरल चीज है वो बेस्ट होती है, आर्टिफिशियली कोई भी चीज साइड इफेक्ट देगी। इस एज में हमारी बॉडी नेगेटिव साइड भी लेके जाती है। क्यों? क्योंकि आपने देखा होगा इस एज में, अर्ली एज में भी आजकल लोगों को हार्ट अटैक आ रहे हैं। ऐसा प्रॉब्लम क्यों हो रहा है? क्योंकि इसी एज से कनेक्शन है। हम क्या स्टार्ट करते हैं वो चीज़ें ट्राई आउट करते हैं पीयर प्रेशर में आसपास देख के, चाहे पहला सुट्टा हो, वो बियर हो, वो गुटखा हो, वो हुक्का हो, कुछ भी हो, वो अभी धीरे धीरे डेवलप करते हैं। चाहे जंक फूड की आदत हो, वो धीरे धीरे जब वो डेवलप हो जाती है तो आगे जाके वो हैबिट लॉन्ग टर्म में उसको तोड़ना मुश्किल होता है। इस नेगेटिव साइड ना जाने के लिए आपकी सोशल मीडिया फॉलोइंग बहुत मैटर करती है, आपकी ऐसी होनी चाहिए, ऐसी नहीं होनी चाहिए। और क्या ध्यान रखना है आपको, आपको मेडिटेशन डालनी है, विल पावर बढ़ाता है, थोड़ा वर्कआउट या कोई भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी डालिए और अनहेल्दी कंपनी से दूर रहें। जब तक था मोटा वॉलेट तब तक थे मैं और तुम, जब हो गया वॉलेट खाली कहाँ गए तुम। ये जमाना ही ऐसा है, बच्चे को इस चीज़ का Stress, पैसे का Stress, Career का Stress, Comparison का Stress लोगों से, और इस टाइम है आपका Career बिल्डिंग का टाइम, पर्सनैलिटी बनाने का टाइम, और इस टाइम वहां ध्यान दिया तो वो चीज़ चाम डाउन हो जाएगा। तो जब भी Stress लगे तो ऐसे बंदे को रीच आउट करें जहां से पॉजिटिविटी आती हो, कोई भाई हो, बहन हो, कोई दोस्त हो, विटामिन बी ट्वेल्व और डी थ्री चेक करें, सनलाइट और बी ट्वेल्व चेक करें। उससे बहुत मेडिकल एक्सपर्ट्स कहते हैं आपका क्या Stress लेवल बहुत ज़्यादा कनेक्टेड रहता है। और क्या प्राणायाम डाले और थोड़ी सी भी एंग्जाइटी ज़्यादा हो तो जल्दी से किसी को एक्सप्रेस कर दे, चाहे मेरे को ही डीएम कर दे यार। सो गाइस ये थी वो सारे चेंजेस, उसके दौरान जो भी प्रॉब्लम्स आती है एंड उसके solutions. And the product I talked about was two percent salicylic acid treatment gel by Derma Co. मैंने उसका लिंक नीचे दे रखा है, you can buy that from The Derma Co dot in and you can get twenty percent off by using the code FORMAL20. और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।